टाइम और पेशेंस दोनों की कीमत सिर्फ प्रॉफिटेबल है। माना कि सबका पॉइंट ऑफ व्यू अलग हो सकता है, लेकिन यहाँ क्रिटिसाइज करने जैसा कुछ है नहीं। चलिए बढ़ते हैं आज के टारगेट की ओर, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Brightcom Group Limited, जब इस कंपनी का नाम सामने आता है तो फिर सिर्फ प्रॉफिट के बारे में या फिर multibagger रिटर्न की तरफ ही हमारा फोकस रहा था और रहा है। एक और काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ने अपॉर्चुनिटी भी गंवाई है। अगर आप मेरी रेगुलर वीडियो देखते आए हैं तो फिर याद होगा हमने इस स्टॉक को पहली बार best penny stock की सीरीज में सेवन के लेवल पर कवर किया था। फिर चाहे 14 का प्राइस हो, 21, 28, 35, 50, 100 और 52 वीक हाई रेंज रिटर्न का अंदाजा आप लगा ही सकते हैं। वो अलग बात है कि बीच में थोड़ी बहुत गिरावट के साथ सपोर्ट बनाता हुआ शेयर नजर आया। अपने 52 वीक रेंज हाई 203 के प्राइस को टच करने के बाद से ही शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिली है। शेयर लास्ट 177 पर क्लोज हुआ, बुक वैल्यू 37.1, जबकि स्टॉक फिलहाल 4.77 टाइम्स ट्रेड करता दिखा अपनी बुक वैल्यू से, और ये कॉन्स के अंडर आता है। 18,422 करोड़ की मार्केट कैप के साथ कंपनी बिजनेस करती है। हालांकि इसमें डेली बेसिस पर वेरिएशन देखने को मिलते रहेंगे। सबसे अच्छी बात, कंपनी पर डेट जीरो है, जबकि previous year free cash flow negative 183 crore का था, जो कि इस बार पॉजिटिव 134 करोड़ का देखने को मिला। ये भी एक काफ़ी बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। वहीं टोटल एसेट 4,248 करोड़, ईयर टू ईयर ग्रोथ हो या फिर क्वार्टर टू क्वार्टर, वो काफ़ी शानदार रही। इसमें किसी तरह का कोई शक नहीं और ना क्रिटिसाइज करने जैसा। इसका आर एस आई 70.4 जो कि ओवरबोट जोन में एंटर कर चुका है। करंट प्राइस भी ज़्यादा दिखाई देता है इंट्रिंसिक वैल्यू से। वहीं प्रोमोटर शेयर प्लेजिंग 11.1 परसेंट की देखने को मिली। बात करें 52 वीक रेंज की तो फिर हाई 203 और लो 4.16 रहा। कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। इसके दूसरे पार्ट में हम कंपनी के बिजनेस की फुल एनालिसिस करेंगे, साथ ही ईयर टू ईयर प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ को भी कवर करेंगे। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी कवर करना काफ़ी जरूरी है। फिलहाल के लिए करंट परफॉर्मेंस को देखकर गिरावट दिखाई दे सकती है। अगर इस कंपनी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है तो फिर कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.